आह, खूब खुश रहो लल्ला, खुश रहो लल्ला। हमने जो है कन्हैया जी का एक भजन बनाया है, बहुत बढ़िया। आज आश्रम पहुंचेंगे ना तो मजमा लग जाएगा। कन्हैया जो थे अव्वल नंबर के थे, सोलह गांव वाले, राम जी से भी अव्वल। वो छल कपट बहादुरी सब कर लेते थे, राम जी नहीं कर पाते थे। राम जी से ना होता था ये छल कपट, बहुत शर्माते थे राम जी। वाह, किशन जी तो गोपियों से घिरे रहते थे, शर्माते नहीं थे। और हमने तो तुम्हारा नाम ही किशन रखा था। तुम चुप करो ना, हम बात कर रहे हैं। पता नहीं क्या कर दिया दोनों मियाँ बीवी ने। अरे तुमको कुछ नहीं पता, लड़का इतना शर्मीला हो गया मेरा, पहले तो ऐसा ना था। और तुम्हें तो याद भी नहीं होगा, और तुम तो छोटे से थे, एकदम छोटे से, हाँ तीन साल के, तीन साल के रहे होंगे तुम। हाँ, छत पर खेल रहे थे अपना। और तुम्हारी बुआ है तो बौड़म ही, हाँ बौड़म ना होती तो अब तक शादी वादी कर ली होती उसने। अब वो नहा कर निकली, अब जैसे बाहर निकली और उसकी पेटीकोट सरक गई। और भाई उसने जैसे तैसे करके बांधी, पर तब तक तो तुम फैल ही चुके थे। पहले दिखाओ वरना खाना नहीं खाऊंगा, पहले दिखाओ भूखे मर जाऊंगा। अरे मेरे कन्हैया जी, भाई रोना मार गाना बज गया पूरे शहर में, और तुम तो मान ही नहीं रहे थे। तब जाकर मैंने कही उस बौड़म से, अरे दिखा देना, ऐसे कौन से तेरे सोने लगे। तब तुमको दूसरे कमरे में लेकर गई वो, और फिर तब तुमने खाना खाया है। मतलब ये है कि तुम लड़के हो, हैं, और लड़का घी के बने लड्डू जैसा होता है। अब घी का बना लड्डू आड़ा तिरछा हो तो उसमें कोई खोट नहीं होता है। आ, आज हमने घी के लड्डू बनाए हैं। हम्म, बड़े करतब लगते हैं बनाने में। तुम्हारी ये माँ कितनी मिन्नतें की हो।